तो किसी भी बिजनेस को चलाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि अपने पास current assets रखें उन current assets का कुछ amount वो अपनी current liabilities में से finance कर लेता है बात हम यह कर रहे थे कि current assets में पैसे फस्ते कहां कहां पर हैं एक पैसे बिजनस के फस्ते हैं inventory में दूसरे पैसे फस्ते हैं trade receivables यानि हम जब customers को उधार पर चीज़े बेचते हैं और तीसरा बिजनस का पैसा फस्ता है current bank account में या फिर cash के form में अच्छा इसको हम कुछ finance कर लेते हैं by means of trade payables हमारा target यह था कि पूरे working capital management में दो चीज़े थी जिसका balance हमें बरकरार रखना था एक हमरे पास challenge था profitability का और दूसरा हमरे पास challenge था लिकुडिटी का तो हमें कोशिश यह करनी है कि profit को अगर बढ़ाना है profit को अगर बढ़ाना है तो current assets में कम से कम amount आपका फसना चाहिए और अगर लिकुडिटी को बढ़ाना है तो current assets को maximize करना है अब क्यूंकि दोनों का balance हमें बरकरार करना है तो एक approach करिए कि current assets को बढ़ाएं और एक approach करिए कि current assets को कम करें तो हम ना तो जरुवत से ज्यादा जाएंगे और ना ही जरुवत से कम आएंगे इसको हम कहते हैं कि we have to maintain an adequate level एक मुनासिब लेवल रखना है जिस तरह गर में एक simple मिसाल हमारे पास होती है कि हम battery में पानी डालते हैं तो कभी किसी को अगर कहते हैं battery में दे को पानी कम लग रहा है तो उसको भर दे तो कुछ अनाड़ी क्या करते हैं उसको इतना पानी भर देते हैं कि वो ढकन तक भर के आ जाता है और फिर उसके कैप टाइट कर देता है बोलता है कि साथ battery में पानी डालती है लेकिन क्या इतना ज्यादा पानी बैटरी में डालना बैटरी के लिए ठीक है डेफिनिटी नहीं जिनको पता होगा वो उस पे पता है कि बैटरी पे एक लाइन लगी होती है maximum level की वो maximum level basically यह कहता है कि बैटरी में पानी कभी भी इस लेवल से उंचा नहीं आना चाहिए इसी तरीके से जो प्लेटे होती है बैटरी की उस प्लेटों की एक लिमिट होती है कि पानी उसे नीचे नहीं जाना चाहिए अगर आपकी बैटरी की प्लेटे विजिबल हो जाती है पानी इतना नीचे चला जाता है तो भी बैटरी के लिए खतर ना क्या है और अगर बहुत कम आजाता है तो भी खतर ना क्या तो हमने एक basic rule क्या पड़ा था कि investment in working capital should not be too low and should not be too high तो current assets में आपकी investment बहुत ज्यादा नहीं होनी चाहिए क्योंकि बहुत ज्यादा होगी तो company का पैसा जो हमने investors से लिया है जिस पर हम cost of capital return देने वाले हैं वो अगर हमारा फंस गया current assets में तो हमारे company की profitability मारी जाएगी और अगर हमने बहुत कम रखे तो हमारी company की liquidity दाव पर लग जाएगी और business के डूपने के chances बढ़ जाएगी अच्छा अब हम इस पूरे topic को अपने topic की तरफ ला रहे हैं that is inventory management inventory क्योंकि working capital का एक हिस्सा है वैसे तो working capital अपने आप में पूरा topic है जिसमें receivable management भी आती है cash management भी आती है trade payables management भी आती है लेकिन वो typically financial management की तरफ चला जाता है हमारा cost and management accounting के अंदर typically जो area covered है वो है सिर्फ वो सिर्फ inventory management management अचा inventory management में प्राइमरी हमारे पास जो topic cover है उसके उपर हम बात करते हैं that is reorder quantity in short हम इसको कहते है ROQ ROQ का मकसद हम यह decide करना चाहते हैं कि जब हम supplier को order place करते हैं तो how much raw material should be ordered per order यानि एक order में हम कितने raw material की quantity खरीदें हम इसको simply कह रहे हैं this is order quantity या फिर order size कि supplier को जब हम order place करते हैं तो एक order के अंदर कितना raw material कितना raw material आपको order करना चाहिए यह बात आप पहले highlight कर रहा हूं मैं repeatedly के हम सिर्फ और सिर्फ raw material के हवाले से बात कर रहे हैं we are not talking about finished goods इस बात को आप highlighted रखेंगे के inventory management का हम जितना भी area cover करेंगे हम बात कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ raw material की हम work in progress की बात नहीं कर रहे हम finished goods की बात नहीं कर रहे ना हम wk की बात कर रहे है ना हम finish goods की बात कर रहे हैं हम working capital management में inventory management की section के अंदर सिर्फ और सिर्फ raw material की management को consider कर रहे हैं आचा जब आप ये decide करने जाते हैं कि हमें कितनी quantity order करनी चाहिए तो basically हमारे सामने दो मुश्किलाते आती हैं पहला आती है holding cost और दूसरी आती है ordering cost से अगर हम ये कहें कि एक business के अंदर एक साल के अंदर पूरी factory को एक लाख बीस हजार किलो ग्रैम्स चाहिए अच्छा अब एक factory है हमारा कारखाना है उस कारखाने में एक साल में एक लाख बीस हजार किलो ग्रैम्स चाहिए सवाल हम क्यों उठा रहे हैं अगर मैं आपको अपनी तरफ से सजेस्ट करता हूं कि जब आप supplier को order place करें तो supplier को आप यह कहें कि मुझे 60,000 किलो ग्रैम्स भेजो तो 60,000 किलो ग्रैम्स यह मेरी एक order की साइज है इसको हम डिनोट करने के लिए टर्म यूज करेंगे क्यूँ क्यूँ इस दे कॉंटिटी पर order या size पर order कि हम एक order में कितने किलो ग्रैम्स कितना raw material supplier से खरीदेंगे यह 60,000 मैंने कहां से drive किये हैं इसका कोई ना सर है ना पैर है यह महज एक तुका है अच्छा अब मुझे challenge क्या होता है हमें पुरे साल में अपनी production को मुकमल करने के लिए कितने केजीज चाहिए एक लाग बीस हजार अगर आप 60,000 केजीज एक ही order में खरीद लेते हैं मिसाल अगर हमारा year end है December 2021 तो हम supplier से अगर January में ही 60,000 kg खरीद देते हैं तो देखा जाये तो यह तो हमारे 6 महीनों का stock है अच्छा यह 6 महीनों का stock अगर आप supplier से January में खरीदते हैं तो supplier आपसे payment भी कब लेगा येकिनन January में अगर हम उसको April में कहें या February में कहें कि या अभी मेरे पास तो पांच महीनों का समान पड़ा है तो अभी से पैसे क्यों मांग रहे हो तो supplier आपसे पैसे तब ले लेगा जब आप उसे समान खरीदेंगे supplier उसके consumption से बंधा हुआ नहीं है supplier उसके sales से बंधा हुआ नहीं है supplier कहेगा आपने मुझसे 60,000 kg जैनुरी में लिए थे मुझे जैनुरी में payment कर दो अच्छा इससे क्या होगा हम यह 60,000 kg रखेंगे कहां holding cost क्या कह रही है कि जितने ज्यादा kg आप खरीदेंगे एक order में उतनी ज्यादा आपकी holding cost आएगा अगर मैं 6 महीनों का stock जैनुरी में ही खरीद के रख लेता हूँ तो वो 60,000 kg मुझे संभालने पड़ेंगे अपने warehouse में रखने पड़ेंगे supplier को 60,000 kg के मुझे payment करनी पड़ेगी तो जितना ज्यादा आप order place करेंगे उतना आपकी holding cost ज्यादा आएगी अगर इसी जगा पर हम कहते के इसको 60 ना करो बलके बलके 30,000 kg पर order place कर दो तो आपको ना तो supplier को 60,000 kg की payment करने की जरूरत है क्योंकि आपने खरीद ही 30,000 kg है तो आप supplier को payment भी 30,000 kg की करेंगे उसे क्या होगा कि अगर आप पूरे 6 महीनों का सामान अपने पास hold करते हैं तो आपकी cost ज्यादा आएगी और अगर आप 3 महीने का सामान अपने पास hold करते हैं तो उसे फाइदा होगा कि आपके जो storage cost है जो carriage cost है या carrying cost है या holding cost है वो कम हो जाएगी अच्छा अब issue क्या आ रहा है कि अगर हम पूरे साल का सामान जैनुरी में ही खरीद लेंगे तो हमें 1,20,000 kg को अपने पास hold करना पड़ेगा अगर हम 60,000 करते हैं तो 60,000 kg hold करने पड़ेगे 30,000 करते हैं तो 30,000 hold करने पड़ेगे पंद्रह हजार करते हैं तो 15,000 hold करने पड़ेगे आप जितना कम कम करके मंगवाएंगे holding cost उतनी ही बچेगी क्योंकि उतनी ही कम units को आपने hold करना है अच्छा लेकिन सामने से ordering cost है ordering cost क्या है आपको पुरे साल में कितने kg चाहिए एक लाग 20 खजार और एक ही order के अंदर आप कितने kg खरीद रहे हैं अगर 60,000 खरीद रहे हैं अगर supplier को मिसे मैं एक ही order में 60,000 kg बाई कर लेता हूं तो एक लाख बीस हजार केजीज के लिए मुझे कितने बार ओर्डर प्लेस करना पड़ेगा इट इस टू टाइम्स कैसे आपको पूरे साल में कितने केजीज चाहिए एक लाख बीस हजार और आप एक ओर्डर में कितने केजी मगवा रहे हैं साथ हजार तो आप सप्राइर को एक ओर्डर प्लेस करेंगे आपके पास साथ हजार आ जाएंगे दूसरा ओर्डर प्लेस करेंगे मजीद साथ हजार आ जाएंगे तो आप दो orders में ही अपनी quantity पूरी कर लेंगे इसी तरीके से अगर मैं supplier से 30-30,000 kg करके खरीता हूँ तो 1,20,000 kg खरीदने के लिए मुझे supplier को order कितनी बार प्लेस करना पड़ेगा 4, correct क्योंकि 1,20,000 kg है और मैं खरीद रहा हूँ 30-30 करके तो supplier को मैं 4 बार order place करूँगा अच्छा order place करने का दरहकी का मकसद क्या हुआ मैं supplier को order place करूँगा supplier से documentation करूँगा requisition raise करूँगा purchase order raise करूँगा supplier मेरा माल तयार करेगा मैं गाड़ी के transportation के थूँ उसका माल अपने पास ले के आऊंगा वहाँ supplier के go down से उसकी loading होगी मेरे go down में आके off loading होगी उसके transportation के कोई insurance करवानी है कोई taxes भरने है delivery charges भरने है वो मुझे कितनी बार भरने पढ़ेंगे taxes भी दो बार पे होते थे transportation cost भी में दो बार भरता इसको हम कहते हैं ordering cost तो ordering cost में main principle क्या है कि जितना आपकी order quantity बड़ी होगी आप जितने ज्यादा ज्यादा kilogram करके खरीदेंगे उतना आपके number of orders कम हो जाएंगे और उतना आपकी ordering cost भी कम हो जाएगी तो अब जहाँ पर trade-off है between two एक हमें bear करनी पड़ रही है holding cost और दूसरी हमें bear करनी पड़ रही है ordering cost अगर हमारी order size bigger है यानि हम एक order में ज्यादा units खरीते हैं तो हमारी holding cost बढ़ जाएगी और हमारी ordering cost सेव हो जाएगी similarly अगर हमारी order size छोटी है तो हमारी holding cost भी कम होगी लेकिन number of orders बढ़ जाएगी तो हमारी ordering cost बढ़ जाएगी अब दो डिफ्रेंट इशूस हैं जर इस नोट विन-विन सिचुएशन हमें यह डिसाइड करना है कि हम एक order में कितने kilograms मंगवाएं कितना raw material मंगवाएं कि हमें हमारी holding cost भी कम हो और हमारी ordering cost भी कम हो यहां तक कोई confusion हो तो पूछ सकते हैं अच्छा पहले हम इस चीज़ को देख लेते हैं कि holding cost और ordering cost है क्या चीज़ यह समझना बहुत ही ज्यादा ज़रूरी है जो चीज़ हम पढ़ने जा रहे हैं वो बहुत ही असान सी चीज़ है लेकिन उसके जो underlying concepts हैं वो बास बच्चों को समझ में नहीं आते या वो गवारा नहीं करते अगर book भी पढ़ते हैं तो उनको click नहीं होती हो चीज़ तो examiner ICAP का इस model को इतना हलका नहीं examine करता वो उसकी वो technicalities examine करता है जो student हलकी ले लेता है तो बहुत ज़रूरी हम उन चीज़ों को अच्छे से समझ लें कि कहीं ऐसा नहीं हो कि हमारे concepts की कमी की वज़ा से examiner हमारे हाथ से वो 12-15 marks बड़े मज़े से चीन लें साहर सी बात है अगर 100 में से 12-15 marks इसके आ जाते हैं और हम उसको size या time नहीं कर सकते तो पीछे game रह जाता है सिर्फ 85 या 88 marks का और हमारे लिए game जीतना थोड़ा मुश्किल हो जाता है हम किसी भी चीज़ को इतना हलका बिलकुल नहीं लेंगे definitely हम कोई BBA, MBA तो नहीं बढ़ रहे के examiner हलका सवाल देगा professional qualification है और professional qualification में भी ICAP है तो रगड़ा तो मारेगा हम इस बात को समझते हैं कि holding cost किस बला का नाम है मैं आप लोगों को थोड़ा type करने का time दे रहा हूं या my con करने का time दे रहा हूं आप मुझे बताएंगे कि holding cost में कौन कौन सी costs आती है होल्डिंग कॉस्ट में कौन कौन सी costs आती है storage cost storage से आपका मकसद विदात सर अगर कोई हम inventory मगाएंगे raw material की तो सर उसको कहीं रखना भी तो पड़ेगा जो उस वक्त यूज होरी होगी currently वो तो यूज होगी बागी 5 महीने की जए वो हम कहीं store भी तो करेंगे ठीक है उसमें क्या खर्चा आएगा सर उसके अंदर अगर जो सर अब rent पर कोई जगा लेंगे उसके अंदर उसको store करेंगे good ठीक है आप में से majority ने मुझे respond किया है warehouse rent और कोई खर्चा मैं अगर अपने पास ज्यादा inventory मंगा के रख लेता हूं तो मेरी holding cost आएगी holding cost है आपका क्या मकसद है कौन से खर्चे आपके आएंगे holding में एक आपने कहा warehouse current yes दूसरा answer है insurance yes anyone else और कुछ correct supervisor salary good और कुछ interest okay yes Scratch yes ठीक है अच्छा मैं अपनी तरफ से रखता हूँ लेट से उसकी सिक्यूरिटी कॉस्ट है उसकी एलेक्सिटी कॉस्ट है उसकी हीटन लाइट कॉस्ट है करेक्ट डेप्रेसियेशन है अच्छा यह सारे हमने इकराजात गिल लिए परिशेबल आइटम्स को रखने का खर्चा करेक्ट जिस तरह फार्मस्यूटिकल या फूड आइटम्स ऐसे होते हैं जिनको आप वेराउस में एक प्रॉपर टेंपरेचर के अंदर रखो गये अगर आपके वेराउस का टेंपरेचर बहुत ज्यादा ड्रॉप हो गया यानि करेंश बारावब बिश्यूट्यम्स या बोवक्रणर अधैल्ख गर्मी होगी तो वह जो परेशिबल आइटम्स होते हैं या वह जो भी सेंसिट्यव आइटम्स होते हैं वह खराब हो जाते हैं तो यहास व practiced घ्याल 152 थम्परेचर में इंटाइन करने की कोस्ट है वह में सोच रहे हैं कि हम supplier से कितने units खरी। दें, तो मैं आपको कहता हूँ बई, कितने भी खरीद लो, आपको कितने चाइए, आप कहते पूरे साल में एक la eigenen भी सार किलोग्रैम्स मुझे चाइए, तो हमें आपको कहते हैं एक lamaking भी année खरीद लो, एक केते हैं सर इतने सारे एक साथ खरीद लो मैं के तो हाँ तो क्या टेंशन है आप के तरह मेरा होल्डिंग कॉस्ट आ जाएगी अच्छा मज़ेगी बात आप से मैंने पूछा होल्डिंग कॉस्ट क्या है आपने कहा कि सर वेरहाउस का रेंट है तो मैं कहता हूं भाई अगर 10, 10,000 केजीज करके खरीदोगे अगर 15,000 केजीज करके खरीदते हो 20,20 करके खरीदते हो 30,30 करके खरीदते हो 60,60 करके खरीदते हो कि 1,20,1,60 क्या आपके वेरहाउस के रेंट पे किसी किसम का कोई फरक आएगा तो हम ये देखते हैं कि वेरहाउस के रेंट की जो नेचर है वो तो आपको किस बात की चिंता खाये जा रही है मैं जब आपको कह रहा हूँ कि पूरे साल का माल खरीद लो एक साथ पूरे साल की inventory एक ही order में मंगवा लो तो आप तो उसी गुडाउन के इंदर रखोगे ना जहां दसदार केजी रकोगे जहां जुझार रखोगे जहां थीस अपने भरना ही है ना किया करदोगे अगर दस एक पिर रहे हो आप एसी चीज़ की परेशानी में हो जिससे आपके फैसले पर कोई असर ही नहीं बढ़ता तो उस बेवफा के बारे में सोच नहीं क्या जिसके बारे में आप तो सोच रहे हो लेकिन उससे कख फरक नहीं पड़ता आपके फैसले से तो आप inventory पूरे साल की एक ही साथ खरीद लो तीन-तीन महिने के खरीदो चेचे महिने के खरीदो या महिने महिने के खरीद लो warehouse का rent तो वहीं क तो मैं फिर कहूंगा क्यार तुमने अगर पुरे go down की insurance करवाई वी है तो फिर तो पुरे साल का एक साथ खरीद लो लेकिन बाजा insurance पे की जाती है fix में या कभी-कभी होती है अगर कि आपकी insurance cost fixed है तो attention नहीं लो इसके बारे में सोचने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप कितनी भी inventory खरीद देंगे आप कितना भी order place करेंगे आपकी insurance cost को इस बात से कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन अगर आप insurance pay करते हैं premium pay करते है as a percentage of stock value तो आपका सोचना जायज है क्योंकि अगर आप ज्यादा stock रखोगे तो ज्यादा premium भरना पड़ेगा कब stock रखेंगे तो कम premium भरना पड़ेगा supervisor की salary का क्या सीन है करेक्ट वो तो fixed है तो supervisor की salary भी आपके stock level से connected नहीं है हाँ आप सारा सामान एक साथ खरीद ले 60-60,000 करके खरीदे 30-30,000 करके खरीदे 10-10,000 करके खरीदे आपके supervisor की महाना तनका तो वही होगी चाहे आपकी stock की level या stock की value कुछ भी हो तो इसके बारे में भी सोचना फुजूल है अच्छा, interest का क्या मकसद है सर, हमने supplier को payment करने के लिए जहां से पैसे बारे होंगे अगर हमने loan को लिया है तो हम अभी जो पूरा उपर का topic चेड़ते आए हैं यह मैं घुमापरा के इसी level पे लाना चाह रहा था कि हम अगर supplier से पूरे एक लाग बीस हजार किलो ग्रैम खरीद लेते हैं और bilfords एक किलो ग्रैम असी रुपे का है तो एक लाग बीस हजा मल्टिप्लाइबा असी रुपे हमारे 96 लाख रुपे हमारी inventory में हसेंगे वो 96 लाख रुपे आप लाओगे कहां से या तो आप bank से overdraft लेंगे या तो आप bonds के पैसे यूज करेंगे या तो आप bank loan के पैसे यूज करेंगे या तो आप preference shares के पैसे यूज करेंगे या तो आप ordinary shares के पैसे यूज करेंगे कि CK भी पैसे यूज़ करेंगे वो आपसे एक return चाहते हैं जिस return को हमने पढ़ा है cost of capital लेहाजा जितना ज्यादा सामान खरीदेंगे उतना ज्यादा हमारी interest cost company को bear करनी पड़ेगी जो उफ़र से हम topic पढ़ते आ रहे है कल से topic पढ़ते आ रहे है कि जितना ज्यादा आपकी inventory होगी profitability उतनी कम होगी because आपने जो पैसे लिये हैं investor से उस पे आपने हर साल एक return पे करना है और आप जो पैसे लगा रहे हैं जहां पे वहाँ आपको दिनों और महीनों कोई भी हिसाब नहीं मिलेगा अगर market value बढ़ेगी तो घंटों में भी बढ़ सकती है मिंटों में भी बढ़ सकती है दुनों में भी बढ़ सकती है लेकिन जहां से आपने करजा लिया है वो आपसे दिन दिन का गिन के meter जलाएंगे और interest का हिसाब लेंगे आख से तो उस कोस्ट को मिनिमाइज करने के लिए जरूरी है कि आप अपने पास इंवेंटरी कम से कम रखें सिक्यूरिटी कोस्ट अगें फिक्ज्ड है कि अगर आपके पास ऐसे कडिनी तीवी ज़ यह ने रखी हुई है वह सिविललेंस की जो मेंटरेंस कोस्ट यह जो ऑपरेटिंग कोस्ट है वह फिक्सट है regardless आप अपने पास inventory कितनी ज्यादा रखते हैं या कितनी कम रखते हैं आपके security cost fixed है इसी तरीके से electricity cost को भी हम fixed की category में लाते हैं क्योंकि आपकी बिजली का बिल बाब्डा के हैसको के number of kilowatt hours के हिसाब से कमों पेश जरूर हो सकता है लेकिन inventory ज्यादा रखी है कम रखी है इससे आपके electricity cost पे कोई भी फरक नहीं पड़ेगा heat and light cost जो temperature maintain करना या lightning करने का करचा है वो भी fixed है इसी तरीके से जो depreciation है वो भी fixed है hence जो भी items fixed है उसके उपर आपने consideration नहीं रखनी है sum up कर रहे है holding cost है क्या चीज़ holding cost अगर कोई भी fixed element है तो आपने उसके बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना है holding cost is per unit per annum मिसाल हम जो supplier से raw material खरीटते हैं कि उसकी कॉस्ट है 80 रुपए और हमारी company का cost of capital है 12 अगर हम अपने warehouse में एक kilogram पूरे साल के लिए रख दें अगर हम एक kilogram पूरे साल के लिए अपने warehouse में रख दें तो उसकी cost क्या होगी हम अपने 80 रुपए फसाएंगे लेकिन वो 80 रुपए हम लाएंगे कहां से या तो आप bank के overdraft को use करेंगे या आपने bank से loan लिया होगा या आपने bond issue किये होंगे या आपने debenture issue किये होंगे या आपने preference shareholder से पैसा लिया होगा या आपने ordering shareholder से पैसा लिया होगा आपके investor का required rate of return कितना है 12% per annum तो असी रुपए का बारा परसंट बन रहा है 9.6 what is this 9.6 it is cost of holding CH cost of holding one kilogram for year अगर हम एक kilogram पूरा साल अपने पास warehouse में रख दें तो हमारी company को उसका खर्चा आएगा 9.6 रुपीज जितने ज्यादा kilogram रखोगे उतनी ज्यादा holding cost आएगी जितने कम kilogram रखोगे उतनी कम holding cost आएगी फैसला आपका है लेकिन वेराउस का रेंड, supervisor की salary, बिजली का bill, security इन इकराजात के बारे में आपका सोचना मुनासिब नहीं है because वो आपके हर एक kilogram के उपर नहीं आ रहे है तो हम जब भी CH पढ़ेंगे, इसका मकसद है holding cost per unit per annum कोई भी holding cost जो के fixed है, यानि regardless of level of inventory, regardless of value of inventory है उसके उपर हम विल्कुल भी tension नहीं लेंगे because वो खर्चा तो आएगा ही आएगा चाहे हम कितने भी kilogram करीते हैं, चाहे हम supplier से कितने भी units मगवाते हैं So we are done with the section of holding cost Examiner यकीनन अपने question के अंदर holding cost में वो वो elements दे देता है जो के fixed होते हैं बच्चा जब उसको भी holding cost मानना शुरू कर देता है, तो उसका पूरा का पूरा question गलत हो जाता है क्योंकि उसकी जो basic understanding है, वो basic understanding ही लंगडी है और जब उसको एक basic concept का नहीं पता होगा, वो यकीनन आगे question solve नहीं कर सकता और examiner आपकी एक गलती पे पूरे question की punishment मार सकता है, आप तरोना दोना उजूरू होगा अच्छा, दूसरी cost क्या है? ordering cost ठीक उस तरह से जस तरह हमारी holding cost को में हमने सरफ और सरफ variable elements को count किया, ठीक उसी तरीके से ordering cost में भी हम सरफ और सरफ variable elements को count करेंगे, अगर कोई भी fixed elements आपके ordering में है, तो उनको आप count नहीं करेंगे, लेकिन यहां हमारा जो unit रखा जाएगा, तो ordering cost is cost per order, it is not per unit और पर किलोग्रेम, यह बात याद रहे है, ordering cost is cost per order, इसमें क्या क्या खर्चा आ सकते हैं, what we yes अबिस्ट्प गस्ट गस्ट्पवब्सすब को कि यह सब्सक्राइब अपनी ट्रांसपूर्टेशन की भी इंशुर्स करवाती है उसके अलावा लोडिंग ओफ लोडिंग ब्रोकरेज एंड कम्यूनिकेशन हमजाज में ब्रोकरेज कोस्ट और प्लेस्मेंट की उपर हो सकती है यकीनन के जब हम और प्लेस करते हैं तो हम अपने जो भी ब्रोकर बीच पे इंवाल होता है उसको हमें कमिशन पे करनी पड़ सकती है करेक्ट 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 जो इसकी और प्लेस्मेंट में डॉक्यूमेंटेशन है अगर क्या आपका सप्लायर देखो हम जो जिन कॉस्ट की बात कर रहे हैं यह युनिवर्सल टृट नहीं है यानि मैंने अगर लिग दिया कि यह रेलेवेंट है और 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 के उपर आईगी तो हर कंपनी के लिए हो ऐसा जरूरी नहीं है जिस तरह कुछ कंपनी के सप्लायर्स फिक्स होते हैं और वो जब सप्लायर को सिर्फ फोन ही करेंगे तो सप्लायर उनके कॉल पे ही समान पहुचा देगा लेकिन कभी कबार आपको प्रॉपर एक अथॉरिटी देनी पड़ती कि सप्लायर को आपको एक हागर गाइक करनी पड़ती है एक क्लिफ कर न पड़ती हैपए सपप्लायर आपसे पेमिंट्स की ओरिंटी के लिए बिल उफ एक्सचेंज बनवाते हैं या सब्कुंग करना पड़ते हैं. तो इससे साड़ी companies के लिए उपर ऐसा हो ऐसी जरूरी बात नहीं है लेकिन ऐसा हो सकता है कि हर बार जब भी हम order place करेंगे तो हमें bank के थूँ एक guarantee दिलबानी पड़ेगी या bill of exchange right करवाना पड़े का bank से supply को guarantee देने के लिए तो ऐसा हो सकता है transportation cost जो जिसको हम fright charges भी कहते हैं delivery charges भी कहते हैं और जितनी बार आप order place करेंगे उतनी बार आपको transportation cost होगी insurance cost shipment के साथ एक insurance cost भी होती है normally जब overseas shipments होती है यानि हम अपना supplier कहीं abroad है foreign supplier है तो foreign supplier से जब हम order place करते हैं तो हमें shipment charges भी पे करनी पड़ती है और साथ ही साथ insurance cost भी पे करनी पड़ती है so that खुदाना खासता अगर shipment में कोई issue आता है कोई trouble आती है या sinking होती है ढूप जाता है excellent होता है तो उस case में वो insurance company हमें उसकी value की का claim दे देती है loading and offloading definitely labor जो supplier के पास से load करेगी उस container में और offloading जो हमारे पास आके कि हमारे labor उसको उतारेगी उसके लावा brokerage या commission yes हम जितनी बार हम order place करेंगे उतनी बार हमें commission pay करनी पड़ेगी अपने brokers को अच्छा यह हमने highlight कर लिया कि एक ordering cost है और दूसरी holding cost है अब हम आते हैं अब वापस is Frank कि तम चागरे है आप हम यह चाह रहे हैं कि हम एक ऐसी order size place करें जहां पे हमारी holding cost भी कम से कम हो और जहां पे हमारी ordering cost भी कम से कम हो नुक्सान यह हो रहा है कि हम यहां से quantity बढ़ा रहे हैं तो holding cost बढ़ रही है Ordering cost गिर रही है और quantity कम कर है अचा अब यह हम एक फॉर्मिला की तरफ आ जाते हैं जो कि आपको इस बात के हवाले से गाइड करेगा कि आप और कैसे प्लेस करेंगे एक मॉडल है इस एकनॉमिक ओड़र कॉइंटिटी इन शॉर्ट हम इसको कहते हैं ई ओ क्यू इस मॉडल का क्लेम यह है कि मैं आपको एक ऐसी ओडर कॉइंटिटी बताऊंगा जो आपकी ओर्डरिंग कॉस्ट और होल्डिंग कॉस्ट को मिनिमाइज करेगा और कंपनी को फाइदा होगा मुझे फॉलो करने से अच्छा हम पूछते हैं कि चलो भाई बताओ क्या करना है वो कहता है कि आप यूनिट्स ऐसे मंगवाना हूँ यह इसने एक फॉर्मिला दे दिया जिससे हमें एकनॉमिक और कॉंटिटी एकनॉमिक हम कहते हैं बचत पैक को ना इकनॉमी पैक बचत पैक एकनॉमी मतब जहां आपको बचत होगी तो इकनॉमिक और कोंटिटी यानि और की वो क्वांटिटी ओर कि वो साइज ओर की वो वैल्यू जिससे आपको बचत होगी प्चत किसमें ऑजरी पार्टरींग कॉस्ट में और होल्डिंग कॉस्ट कि अच्छा पहले हम इसकी कुछ Assumptions देख लेंगे Assumptions का मकसद यह जब भी कोई मौडल हम प्रेंगे वो पहले अपना एक माहौल बनाएगा और कहेगा कि मैं सिर्फ इस माहौल में काम कर सकता हूँ इसके इलावा अगर कोई माहौल है तो मैं काम नहीं कर सकता लेज़ा आपने कुछ Assumptions इंशोर करनी है हमने का चलो ठीक है बताओ क्या क्या पहला इसने कहा यह जहीं पहले कि आपको पूरे साल में राव मटीरियल के कितने किलो ग्राम्स चाहिएं जो आप बताएंगे वो fix'd ढूंगे ऐसा नहीं होगा किसी साल में कैए कि मुझे इस साल एक लाग भीस चाहिए या एक लाग सतर चाहिए या एक लाग पचास चाहिए या एस साल सर्फ लाग चाहिए नहीं अगर आप ने यह कह दिया के कंपनी को इस एक साल में एक लाख बीस हजार किलो ग्रैम्स चाहिए तो इसका मकसद आपको एक लाख बीस हजार किलो ग्रैम्स ही चाहिए होंगे ये कभी एक लाख बीस हजार से ज्यादा और कभी एक लाख बीस हजार से कम होंगे ऐसी कोई बात नहीं हो रही है तो हमारी जो annual demand है raw materialty वो constant होनी चाहिए fix होनी चाहिए अच्छा एक बात हमने मान लिए दूसरा ये कहता है evenly spread over the year अच्छा हम जब ये कह रहे हैं कि हमारी जो demand है वो एक लाग बीस हजार है तो ये कहता है कि यानि आपको एक महीने में 10,000 kg चाहिए होंगे यानि कोई seasonal variation मुम्किन नहीं है कि किसी महीने में हमें 15,000 kg चाहिए होंगे किसी महीने में 5,000 kg चाहिए होंगे ऐसी कोई बात नहीं हो रही इसी तरीके से अगर साल के 365 या 360 दिन हम जयुम करने तो इसका मकसद अगर आपको पुरे साल में 120,000 kg चाहिए तो हर रोज आपकी फैक्टरी में 333 kg कंज्यूम होंगे अगर हम हफतों पे रखे लेटसे 50 हफते हैं एक साल में तो अगर आपको पुरे साल में 120,000 kg चाहिए तो इसका मकसद यह है कि आपको हर हफते 2400 kg चाहिए होंगे ऐसा नहीं होगा कि किसी हफते में ज्यादा और किसी हफते में कम kg चाहिए होंगे यह इसकी पहली-पहली assumption है that annual demand of raw material is constant and evenly spread over the year लेज़ा वो companies जहां पे uncertainties है raw material की requirement कभी बढ़ भी सकती है कभी कम भी हो सकती है तो वो बराय महरबानी EOQ की तरफ ना आए EOQ उनके लिए suitable नहीं होगा अच्छा दूसरा भाई बोलो और क्या बोलते हो तो अच्छ ने कहा के मेरी assumption के मताबग अच्छ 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 अच 20,000 केजी खरीदे, सब्लाइर आपको एक किलो ग्रैम 80 रुपे में ही देगा ज्यादा खरीदने पर किसी किसम का कोई डिसकाउंट नहीं है यह अजम्शन किसकी है, EOQ की अजम्शन है, चलो भाई यह बात भी मान ली, और क्या करें दूसरे ज़ने कहा that holding cost is per unit per annum हम यह बात उपर कर चुके हैं यह holding cost fixed नहीं होनी चाहिए अगर कि holding cost fixed है यानि आप कितने भी units खरीदो खर्चा वही आएगा तो फिर EOQ आपके काम में नहीं आएगा क्योंकिए EOQ सुर्फ तभी आपका काम आ सकता है, जब आपके holding cost variable होगी अच्छा, चौती assumption क्या भाई बोल रहे हो यह कह रहा है अच्छा, यहां पर भी हमें इतराज हो सकता है यह कहता है कि जो order place करने की cost है वो constant होगी, same होगी चाहे आप कितना बड़ा या कितना चोटा order place करें हाला कि हम यह कह सकते हैं कि अगर हम 5000 केजी खरीदे हैं तो वो शायद जो चिंग्ची लोडर होता है उसमें आ जाएंगे अगर हम 10,000 केजी खरीदे हैं तो हमें शायद वो सुजुकी मजदा करनी पड़ेगी तो उसका किराया ज्यादा होता है और अगर हम 30,000 केजी खरीदेंगे तो फिर हमें शेजोर करानी पड़ेगी और उसके कॉस्ट तोड़ी और ज्यादा है अगर हम 40,000 केजी खरीदेंगे तो हमें ट्रक बुक कराना पड़ेगा और ट्रक का क्राया उससे भी जाता है अगर हम 60,000 kg खरीदेंगे तो फिर बात container तक चली जाएगे और हमें पुरा container बुक कराना पड़ जाएगा तो आप कम कम kg करके खरीदेंगे तो आपकी जो transportation या जो loading loading cost है जो ordering cost है वो कम हो सकती है और आप बड़ी-बड़ी quantity खरीदेंगे तो आपकी जो cost per order है वो बढ़ सकती है लेकिन EUQ कहता है कि भाई मैं आपसे बात नहीं कर रहा अगर आप ऐसी बाते करोगे तो लोड़िंग ऑफ-लोड़िंग की cost per one order है वो सेम होगी ordering size कम या ज्यादा करने से आपकी ordering cost पे फरक नहीं पढ़ना चाहिए अगर हाँ कबूल है तो आगे चले नहीं तो पर आप यहां से जाओ अच्छा यह इसकी चौथी अगी के जो ordering cost है वो सेम रहनी चाहिए quantity कम या जाद होने से order size order cost पे फरक नहीं पढ़ना से अच्छा और क्या कहता है यह कहता है के सब्सक्राइब करें delivery time का मकसद कि जब हम order place करेंगे और जब order हमारे पास पहुचेगा delivery time वो या तो निल है यानि supplier को बोला और supplier अगले दिन हमारे पास समान पहुचा देगा कभी-कबार इन situations में uncertainty होती है supplier आपको समान पहुचाने में एक दिन भी लगा सकता है दो दिन भी लगा सकता है तीन दिन भी लगा सकता है अगर आपकी company में ऐसा माहूल है तो आप EOQ follow कर सकते हैं अगर आपकी company में ऐसा माहूल नहीं है तो आप EOQ के caliber पे नहीं आएंगे EOQ में कोई खामी नहीं है और मैं हमेशे ये कहता हूँ कि assumptions देने का मकसद है पर काड़ दो दमाग चिलाने की गुंजाइश खतम कर दो आप सोचों नहीं ज्यादा जो मैंने बोला है आप उसी पर आ जो तो यह assumptions है assumptions मतलब अगर आप कहें कि सर कभी अगर ज़्यादा ज़्यादा पढ़ जाया raw material की मैं बोलगा तुम ज़्यादा बोल रहे हो यह क्यों यूज कर सकते हैं अच्छा यह क्यों के अंदर में चाहिए क्या क्या यह क्यों इस स्कॉर रूट आफ सी ओ सी ओ का मक्साद है इस कॉस्ट पर ऑर्डर अजम्शन आपको याद है अजम्शन है तर इस रिगार्ड लेस अफ ओर्डर साइज क्यों कितना भी ओ वाट दसी एच छ इच इस छोड इंक ऑस्ट पर यूनित पर एनम लास्ट इंपॉर्टेंट एडिया समझा रहा हूं डी का मकसद है एन्यूल डिमांड लेकिन वाज़े रहे हैं मैंने लेक्चर स्टार्ट करते ही एक चीज़ समझाई थी कि हम जितनी भी बात करेंगे वह राव मेट्रियल की करेंगे फिनिश गुट्स की नहीं करेंगे तो जब मैंने बोला एन्यूल डिमांड तो डिमांड से मेरा हर गिस भी मकसद ये नहीं है कि मेरे प्रड़क्स कितने बिकेंगे और मेरे प्रड़क्स कितने बिकेंगे यहाँ पर डिमांड का मकसद है एन्यूल कंजम्शन ओफ रॉव मटिरियल इन फेक्ट्री दिमांड का यहाँ पर मकसद है कि आप अपनी फेक्ट्री में साल के अंदर कितना रॉव मटिरियल कंजूम करते हैं यहाँ पर मैं अजूम कर रहा हूँ कि मेरे पास ना ओपनिंग स्टॉक होगा ना क्लोजिंग स्टॉक होगा अगर मेरे पास रॉव मटिरियल का कुछ ओपनिंग स्टॉक मौजूद है और क्लोजिंग स्टॉक में बचाना चाहता हूँ तो डिमांड का मकसद आप सप्लायर से कितना रॉव मटिरियल एक साल में खरी देंगे यहाँ पर डिमांड का मकसद हर्गिस भी फिनिष्ट गूट्स की दमांड नहीं है है तो इस नोट सेल ओफ फिनिष्ट गूट्स दीका मकसद है डिमांड ओ रॉव मटिरियल इन फेक्रीट के लिए सो तू फर्मिला के अंदर गिवन है सी ओ का मकसद यहाँ पर मने बता दिया दिसस कॉस्ट पर ओर्डर डी का मकसद हमने देख लिया एन्युल डिमांड और सी एच का मकसद हमने देख लिया इस होल्डिंग कॉस्ट पर किलो ग्रैम पर एनम अभी आपकी नमास का टाइम हो गया है अगर किसी को कोई क्रेशन है तो आप पूच सकते हैं और वाइस हम इसको यहां पर पाइंट आप करें हमजा बहुत सारी फैक्टरीज जहां के अंदर मिसाल हम कुछ फैक्टरीज की ऐसी बात करें जिसमें डिमांड जो है वो सर्टेन होती है जहां पर कोई सीजन का इशू नहीं होता लेट से फर इस्टेस अगर हम किसी ऐसी कंपनी की नेसले की बात करते हैं या एकोफिना की बात करते हैं जो अपने पानी के जो कैन बनाता है वो अपने साल के 365 दिन फुल कैपेसिटी पर काम करता है चाहे गर्मिया हो चाहे सर्दिया हो उनका जो पानी पुरे मुल्क में बिखता है वो फुल कैपेसिटी पर बिखता है यानि उनके पास अभी भी डिमांड बहुत जाता है लेकिन उनके पास capacity ही कम है लेहाजा उनकी अगर annual डिमांड देखी जाए तो वो constant है हर महीने हर हफते हर दिन उनको same quantity of raw material चाहिए मिसाल अगर वो companies अपने chemist से अपनी company से minerals खरीदी है तो minerals जो खरीदे जाएंगे वो साल के 365 दिनों में बराबर ही खरीदे जाएंगे क्योंकि उनकी डिमांड है वो बिल्कुल certain है तो ऐसी companies और क्योंके minerals ज्यादा भी खरीदें या कम भी खरीदें को इतने भारी नहीं होते पाउडर ही होता है तो पाउडर को आप कितनी भी quantity में खरीदें वो किसी भी गाड़ी के अंदर fit आ जाएगा उसको कोई बड़ी भारी बरकम container लेने की ज़रूरत नहीं होती तो ऐसी companies जहां पर demand certain होती है और उनके पास हर साल same demand रहती है और हर दिन same demand रहती है तो ऐसी companies यो की follow करती है बागी जहां seasonal है मिसला हम floor mill की बात करें तो floor mill सरफ तभी चलेगी जब उसके पास गंदम उतरेगी जिसरा अभी मौसम चल रहा है अभी पाकिस्तान में season है हम यह तक काम हो जाएगा इसी तरीके से textile mills है या cotton factories है वो season पर depend करती है तो उन companies के यो क्यों suitable नहीं होता जो यो क्यों है यह theoretical technique है practically इसको almost कोई भी company follow नहीं करती लेकिन ICAP ने या किसी भी professional qualification ने इसको syllabus में डाला हुआ है क्योंकि इसकी तुड़ी calculations technical है तो उस technical calculations की वजह से इसको examine करने में असानी होती है बाकि अगर देखा जाए तो as such कोई practically इसको कोई company follow नहीं करती है तो कि अज़र नंबर 5 वास अगर वी विए सप्लाइलीट टाइम इस निल और प्रिड़ेक्टेबल सप्लाइलीट इम हम कहते हैं कि हम सप्लायर को जब और प्लेस करेंगे तो कितने अर्से के बाद सप्लायर वो समान हमारे पास दिलेवर करेंगा बाद इसमें एंसे कि आपके पास तीन दिरों में पहुंच जाएगा लेकिन हम तीन दिरों के बात पहुंच जाएगा इसको हम कहते हैं सप्लाइब लीड टाइम योक्यू का मानना ये है कि लीड टाइम में किसी किसम की कोई अनसैटिनिटी नहीं है या तो वो उस ही वक्त पहुंच जाएगा जब आप सप्लाइर को बोलोगे या तो सप्लाइर जो दो दिन तीन दिन कह रहा है वो उस ही गिविन टाइम के अंदर-अंदर आपको डिलिवर कर देगा सप्लाइर को टाइम नहीं लगेगा पहुंचा देगा ये इसकी पांच वी असंट ये अब आप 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 आप